Hare Krishna. सो, आज जो टॉपिक हम लेने वाले हैं वो ये है कि क्या एस्ट्रोलॉजी में हमको विश्वास करना चाहिए, क्या ज्योतिष में हमको विश्वास करना चाहिए, क्या ये अंधविश्वास है आ, कि ज्योतिष शास्त्र भविष्य, इसको भविष्य को चेंज कर देंगे हम, आ, कोई ना कोई हम टोटका लगा लेंगे, कोई तरीका अपना लेंगे, आ, आ, किसी पत्ते के ऊपर, केले के पत्ते के ऊपर हम जल चढ़ा देंगे और ये सब करने से मैं अपने भाग्य को बदल सकता हूँ। क्या वाकई में ऐसा होता है? क्या एस्ट्रोलॉजी में विश्वास करना चाहिए? हम मॉडर्न एज के लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, क्या हमको एस्ट्रोलॉजी में विश्वास करना चाहिए? वेल, astrology को पहली बात तो ये समझनी पड़ेगी कि एस्ट्रोलॉजी जो है एक शास्त्र है, इसको बोलते हैं ज्योतिष शास्त्र, और ये हमारे श्रुति शास्त्रों का भाग है। हमारे शास्त्र दो प्रकार के हैं, एक है श्रुति शास्त्र और स्मृति शास्त्र, और इसमें जो श्रुति शास्त्र है उसमें आता है ये ज्योतिष शास्त्र। सो, ये है क्या एक्चुअली एस्ट्रोलॉजी? एस्ट्रोलॉजी जो है it's a language to read out karma. जैसे कि अगर कोई चीज़ पढ़नी हो तो मुझे देवनागरी लिपि चाहिए, उसी तरह से कर्मों को पढ़ने के लिए भी एक लैंग्वेज चाहिए होती है और उस लैंग्वेज को बोलते हैं ज्योतिष शास्त्र। तो ज्योतिष शास्त्र से हम कर्मों का लेखा जोखा पढ़ सकते हैं। आ, लेकिन बात यह आती है क्या ज्योतिष से हम अपने कर्मों को बदल सकते हैं क्या? नहीं, हम इसको बदल नहीं सकते। ज्योतिष जो है ये एक पीडीएफ फाइल की तरह है। पीडीएफ फाइल को आप पढ़ तो सकते हैं लेकिन उसमें चेंजेस नहीं कर सकते। उसी तरह से ज्योतिष के माध्यम से हम किसी व्यक्ति के कर्मों को पढ़ सकते हैं, जान सकते हैं क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है, व्यक्ति का स्वभाव क्या होगा। जैसे अक्सर लोग मैरिज के लिए ज्योतिष को रेफर करते हैं, तो मैरिज में भी इसका प्रयोग इसलिए होना चाहिए कि ओके मेरे होने वाले स्पाउस का या आगे जो बच्चे हैं उनका नेचर क्या होगा और उस तरह से उनको ट्रेनिंग दी जा सके, उनसे डीलिंग्स की जा सके। लेकिन इस पीडीएफ फाइल को हम चेंज नहीं कर सकते। तो इसीलिए ज्योतिष शास्त्र जो है ये एक पीडीएफ फाइल की तरह है जिसको जिसमें हम कर्मों का लेखा जोखा पढ़ सकते हैं, लेकिन हाँ उसको चेंज नहीं कर सकते। अच्छा, दूसरी बात ये आती है कि क्या एस्ट्रोलॉजर्स, क्या ये हमारे कर्मों को चेंज कर सकते हैं? अक्सर लोग एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं, लेकिन बात ये समझनी पड़ेगी कि जो एस्ट्रोलॉजर पाँच सौ हज़ार रुपये लेकर के कंप्यूटर से हमारी ज्योतिष निकालता है, हमारे चार्ट को निकालता है, तो क्या वो हमारे हमारे कर्मों को बदल सकता है? नहीं, वो खुद बेचारा अपने कर्मों में फंसा हुआ है, तो वो भला हमें हमारे कर्मों से कैसे निकाल सकता है? और एस्ट्रोलॉजर को भी स्पिरिचुअल कॉन्शियसनेस में होना चाहिए। इफ अगर if the astrologer is not having spiritual consciousness तो उसकी एस्ट्रोलॉजी जो है उतनी एक्यूरेट नहीं होगी, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी चलती है इंस्टिंक्ट्स पर, और इंस्टिंक्ट्स उतने ही शार्प होते चले जाते हैं जिस जिस प्रपोर्शन में व्यक्ति स्पिरिचुअल होता है। तो इसीलिए एस्ट्रोलॉजर भी आपकी किस्मत बदल नहीं सकता, ना ही ज्योतिष के कई तरीके हैं, ना उसे हम अपने कर्मों को बदल सकते हैं।
दूसरी एक और बात समझने की कि अक्सर जब लोग एस्ट्रोलॉजिकल सॉल्यूशन में जाते हैं कि आप पन्ना पहन लीजिए, आप पुखराज पहन लीजिए, इस तरह के कई सारे स्टोन्स आते हैं जिनको पहन करके लोग अपने कर्मों को बदलना चाहते हैं। लेकिन हमें ये समझना पड़ेगा कि ये जो स्टोन्स हैं ये हमारे कर्मों में इंटरफेयर नहीं कर सकते। They are dead matter. ये भला एक डेड मैटर भला हमारे कर्मों को कैसे बदल सकता है? तो भला होता क्या है ये? क्या ये शनि जो है ये मुझे दुख दे रहा है, ये राहु जो है ये मुझे दुख दे रहा है, ये केतु है ये दुख दे रहा है? नहीं, ऐसा नहीं है। ये हमारे दुखों का कारण नहीं है, हमारे कर्म है जो कि हमने पहले किए थे, उनके फल हैं जो कि आज हम भुगत रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, किसी के ऊपर अगर 19 साल की शनि की महादशा आती है और उसका बहुत ही बुरा समय है, तो ये शनि नहीं है जो कि उसको दुख दे रहा है, ये उसके बुरे कर्मों के फल हैं जो कि आज शनि रूप में उसके जीवन में आए और ये 19 साल उसके फ्रस्ट्रेशन में, डिप्रेशन में बीतने वाले हैं, डार्कनेस में बीतने वाले हैं। जैसे कि एस्ट्रोलॉजी में एक टर्म आती है गुरु चंडाल योग, यानी कि व्यक्ति का ना साधुओं में, वैष्णवों में, गुरुजनों में विश्वास नहीं होता, श्रद्धा नहीं आ पाती। ऐसा भला क्यों होता है? यानी कि इस व्यक्ति ने पिछले जन्म में या तो अपने गुरु को धोखा दिया कि गुरु ने बोला था चार नियम का पालन करना, लेकिन इसने चार नियम भर भर के तोड़े। आ, गुरु ने कहा था कि तू सोलह माला का जप करना, लेकिन इसने सब हरिनाम लेना सब छोड़ दिया, गुरु को धोखा दिया, गुरु के बल्कि पैसे थे वो जब्त किए और उनका अपनी इंद्रिय तृप्ति में इस्तेमाल किया, गुरु को धोखा दिया। या फिर ऐसा गुरु था जिसने कि शिष्यों को धोखा दिया। तो ऐसे कर्म करने पर कार्मिक रिएक्शन ये मिलता है कि इस व्यक्ति के जीवन में आएगा गुरु चंडाल योग, यानी कि जो गुरु और शिष्य का जो रिलेशनशिप है उसका फायदा, उसका लाभ ये व्यक्ति अगले जन्म में उठा नहीं पाएगा। तो इसीलिए अब वो सोचे कि मैं गुरु चंडाल योग को मिटिगेट करूंगा बाय वेयरिंग पुखराज, ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि वो जो बुरे कर्म करके आया है उसको उसके फल तो भुगतने पड़ेंगे। और साथ ही जो एस्ट्रोलॉजिकल सॉल्यूशंस जो लोग करते हैं, फॉर एग्जांपल शनिदेव के ऊपर तेल चढ़ाना, इस तरह के सॉल्यूशन से बल्कि देवी देवता और ज़्यादा रुष्ट हो जाते हैं कि इस व्यक्ति के जो कर्म है ये भला उनको क्यों नहीं भोग रहा है, ये आर्टिफिशियल तरीके से ये क्यों से निकलना चाहता है। इससे जो है ये देवी देवता बल्कि नाराज़ होते हैं। इसीलिए हमको एस्ट्रोलॉजिकल सॉल्यूशंस के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए, बल्कि देवी देवता खुश इससे होते हैं कि ये सारे दुख, ये कष्ट, अल्टीमेटली इनका पर्पस है कि हम परम भगवान श्री कृष्ण की शरण में जाएं। तो जब हम भगवान की शरण में जाते हैं, विनम्र होते हैं, तो ऐसी भावना को देख करके जो हमारे ऊपर एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो बैड इफेक्ट्स आ रहे हैं ये अपने आप मिटिगेट होने शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए जब कोई व्यक्ति भगवान की शरण में जिस प्रपोर्शन में आता चला जाएगा, एस्ट्रोलॉजी यानी कि कर्मों के प्रभाव उसके ऊपर उतने कम होने शुरू हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने भगवान श्री कृष्ण की शरण ली है फोर्टी परसेंट, तो यानी अब एस्ट्रोलॉजी मेरे ऊपर काम करेगी सिर्फ सिक्सटी परसेंट। अगर मैंने भगवान श्री कृष्ण की शरण ले लिया है नाइन्टी परसेंट, तो अब एस्ट्रोलॉजी जो मेरे ऊपर काम करेगी ओनली टेन परसेंट। और मैंने अगर हंड्रेड परसेंट भगवान श्री कृष्ण की शरण ले ली है तो अब एस्ट्रोलॉजी मेरे ऊपर काम करने वाली नहीं है, क्योंकि अब भगवान श्री कृष्ण हैं जो कि हमारे जीवन में हमारे कर्मों के साथ खेल रहे होते हैं, और वो इस प्रकार से खेलते हैं कि हम कर्मों के माध्यम से भी भगवान की ओर जा सकें। और भगवान धीरे धीरे करके सारे कर्मों की पोथी को कब जला करके राख कर देंगे ये हमको पता भी नहीं चलेगा। तो इसीलिए हमको एस्ट्रोलॉजी के द्वारा ये समझना है कि हम कर्मों को एस्ट्रोलॉजी से बदल नहीं सकते, लेकिन हाँ भक्ति की ताकत से हम इन कर्मों को बदल सकते हैं। इसका मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। जब मैं भक्ति में नहीं आया था तो मेरी एक कार्मिक बाइंडिंग है और वो ये है कि मैं जो भी खाऊंगा मुझे एसिडिटी होगी ही होगी। I will have stomach disorders, और ऐसा हुआ भी करता था till the time I started taking prasadam. जब मैंने भगवान श्री कृष्ण को अर्पित प्रसाद खाना शुरू किया, उस दिन से लेकर आज तक मुझको एसिडिटी नहीं हुई। क्यों? क्योंकि भगवान को अर्पित जब हम खाना खाते हैं तो होता क्या है, उस अर्पित भोजन के अंदर भगवान की कृपा है और उससे जो है मेरा karmic reaction of having food and having acidity was completely destroyed. लेकिन अगर आज भी मैं गलती से अगर बिना भगवान को भोग लगाए अगर खाना खा लूँगा तो मुझे तुरंत एसिडिटी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि भगवान श्री कृष्ण की कृपा है, वो हमें वो हमें हमारे कार्मिक रिएक्शन के परे लेकर के चली जाती है। एक और चीज़ हमें समझनी है कि जितने ज़्यादा हम कृष्णा कॉन्शियस होते चले जाते हैं उतने ज़्यादा एस्ट्रोलॉजिकल पुशिंग्स से हम ऊपर उठते चले जाते हैं। देखिए दो वर्ड्स हैं, एक है कंपेल, एक है इम्पेल। कंपेल जो है वो अक्सर जानवरों के ऊपर अप्लाई होता है, means they are compelled to act in a certain way, right. लेकिन जितने ज़्यादा हम लोग मनुष्य होते चले जाते हैं और मनुष्य भी स्पिरिचुअल होते चले जाते हैं, यही कंपेल बन जाता है इम्पेल। मीन्स पुशिंग तो होगी बट येट हमारे अंदर शक्ति होगी, आध्यात्मिक शक्ति होगी, जिससे कि हम उन पुशिंग्स को सह सकें। तो इसीलिए जो एस्ट्रोलॉजी है ये हमें कंपेल नहीं करती, ये सिर्फ इम्पेल करती है और इसकी कंपल्शन पावर उतनी कम होती चली जाएगी जितने ज़्यादा हम स्पिरिचुअल होते चले जाएंगे। तो इस तरह से हमको समझना है कि जो एस्ट्रोलॉजी है it is not the everything, it is second most powerful thing in the world. Most powerful thing is Krishna, most powerful person is Krishna. और भगवान श्री कृष्ण की कृपा से हम अपने जो एस्ट्रोलॉजिकल बाइंडिंग्स हैं, हमारी कार्मिक बाइंडिंग्स हैं, इसके परे जा सकते हैं। Thank you so much for watching. Hare Krishna.